इस वीडियो में हम context api देखेंगे और उसके साथ में usecontext hook कैसे काम करता है। तो आपने अभी तक देखा होगा कि इस तरह का कुछ स्ट्रक्चर होता है रिएक्ट एप्लीकेशन का, जिसमें कंपोनेंट के अंदर एक हायरार्की होती है दूसरे कंपोनेंट्स की। तो यहाँ पे मेरे पास एक ऐप, न्यूज़ फीड और उसके अंदर कुछ पोस्ट हैं। तो कॉन्टेक्स्ट एक तरह का एक्सटर्नल ऑब्जेक्ट है जो आप सीधे किसी पे पास कर सकते हो। जैसे कॉन्टेक्स्ट के अंदर आप पूरा ऐप पुट कर सकते हो, तो फिर इस कॉन्टेक्स्ट को ऐप पे कॉल किया जा सकता है, न्यूज़ फीड पे कॉल किया जा सकता है या पोस्ट पे कॉल किया जा सकता है। एक तरह से आप कह सकते हो ये ग्लोबल है कॉन्टेक्स्ट। तो इसका फ़ायदा क्या हुआ है, ये कहीं पे भी आपको इंपोर्ट किया जा सकता है किसी भी लेवल पे। तो context api को कैसे यूज़ करें, तो सबसे पहले आपको एक कॉन्टेक्स्ट बनाना पड़ेगा react dot create context से। तो react dot create context already function होता है, उसमें आप एक ऑब्जेक्ट पास कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने एक सिंपल सा ऑब्जेक्ट पास किया है, कलर ऑब्जेक्ट, एक थीम में बनाना चाह रहा हूँ। तो ये थीम कॉन्टेक्स्ट मैंने इसको ग्लोबली नाम दे दिया है। अब मेरे पास एक कंपोनेंट है, ये ऑलरेडी कहीं पे पुट होगा रिएक्ट में। इस कंपोनेंट का कोड कुछ इस तरह से है। तो यहाँ पे मैंने आपने टॉप में context type, static context type लिख दिया है। ये फिक्स वर्ड्स हैं, स्टैटिक एक कीवर्ड है और कॉन्टेक्स्ट टाइप, कॉन्टेक्स्ट टाइप भी एग्जैक्ट एक तरह का कीवर्ड है रिएक्ट के कॉन्टेक्स्ट में। तो उसको जब आप थीम कॉन्टेक्स्ट के इक्वल करते हो तो क्या होता है, उस केस में यहाँ पे ये जो दिस डॉट कॉन्टेक्स्ट है ये अपने आप उस कॉन्टेक्स्ट के बराबर हो जाएगा, यानी इसमें डॉट कलर भी मैं एक्सेस कर पा रहा हूँ। तो क्या होगा, this dot context equal to हो जाएगा एक तरह से थीम कॉन्टेक्स्ट में जो आपने ऊपर पास किया था ऑब्जेक्ट उसके। पहली चीज़ तो ये है थीम कॉन्टेक्स्ट वैल्यू है वो फिक्स रहेगा। ये एक तरह से इसका ड्रॉबैक है क्योंकि अब थीम कॉन्टेक्स्ट अब कहीं से चेंज नहीं कर सकते, ऊपर कलर ब्लैक है तो ब्लैक है, ऐसे ही एक कॉन्टेक्स्ट ही आप पास कर पाओगे। क्यों? क्योंकि इस कंपोनेंट में अब कॉन्टेक्स्ट टाइप तो एक ही है, तो उसमें आप अगर दूसरा कॉन्टेक्स्ट टाइप कुछ पास करोगे तो पहले वाला ओवरराइड हो जाएगा, तो दो कॉन्टेक्स्ट भी पास नहीं किए जा सकते। तो इसका फ़ायदा तो यह है कि कॉन्टेक्स्ट आप किसी भी लेवल पे यूज़ कर सकते हो। अगर ग्लोबली थीम कॉन्टेक्स्ट अवेलेबल है तो कहीं पे भी किसी भी लेवल पे उसको कॉल कर सकते हो। तो एक तरह से स्टेट प्रॉप्स इसके थ्रू पास नहीं करना पड़ेगा, बट इसकी दो ये लिमिटेशंस हैं। नेक्स्ट हम इसमें इस लिमिटेशन को हटाने के लिए कुछ करते हैं। तो मैं एक प्रोवाइडर और कंज्यूमर प्रोवाइड करता हूँ। तो थीम कॉन्टेक्स्ट वैसा ही हमने डिक्लेयर किया है, बट अब मैंने थीम कॉन्टेक्स्ट डॉट प्रोवाइडर यहाँ पे आप देख रहे होगे इससे रैप कर दिया है कंपोनेंट। तो कंपोनेंट के दोनों तरफ ये पेरेंट हो गया है और इसमें एक वैल्यू पास की है, ये वैल्यू है थीम। इस थीम में मैं एक ऑब्जेक्ट भी पास कर सकता हूँ, जैसे ऊपर कलर ब्लैक ऑब्जेक्ट है वैसा ही एक ऑब्जेक्ट आप मान सकते हो। यहाँ पे मैंने दिखाया नहीं थीम की क्या वैल्यू है, कुछ भी हो सकती है। तो बेसिकली आप यहाँ पे वैल्यू कभी भी चेंज कर सकते हो, तो अब वो डायनेमिक हो गई है। अब कंपोनेंट में आप इसको कैसे यूज़ करोगे, क्योंकि ये अब स्टैटिक नहीं रही है तो स्टैटिक टाइप वाला यूज़ करना सही नहीं है। यहाँ पे आपको कंज्यूमर यूज़ करना चाहिए। तो कंज्यूमर में आप देख रहे होगे यहाँ पे मैंने कंज्यूमर में रैप कर दिया है पूरे कोड को और उसके अंदर एक एरो फंक्शन है।
तो ये एरो फ़ंक्शन यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, इसका जो फ़र्स्ट आर्ग्यूमेंट है, इसमें वही वैल्यू है जो ऊपर आपको दिख रही है। तो वैल्यू एक तरह से कंज्यूमर में पास हो गई। अब इस वैल्यू को आप यूज़ कर सकते हो, जैसे यहाँ थीम डॉट कलर में मैंने यूज़ किया है। तो इस चीज़ से क्या एक्स्ट्रा फ़ायदा हुआ? इससे अब ये फ़ायदा हो रहा है कि एक तो आप वैल्यू कभी भी चेंज कर सकते हो, तो ये वैल्यू जो है वो कभी भी चेंज की जा सकती है। दूसरे, आप बहुत सारे कॉन्टेक्स्ट प्रोवाइड कर सकते हो। कैसे? जैसे थीम कॉन्टेक्स्ट प्रोवाइडर है, इसके ऊपर एक और कॉन्टेक्स्ट बना दो और कंज्यूमर में भी यहाँ पे कई सारे कंज्यूमर डिक्लेयर कर दो। तो एक तरह से वैसे तो हायरार्की क्रिएट हो जाएगी। कंज्यूमर में आप देख रहे हो एक प्रॉब्लम आएगी कि एक एरो फ़ंक्शन उसके अंदर एक और कंज्यूमर, फिर एरो एरो फ़ंक्शन, इस तरह से कुछ थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड बनेगा, पर आप यूज़ कर सकते हो काफ़ी। ये जो प्रॉब्लम है वो नहीं आएगी जब आप हुक यूज़ करोगे, क्योंकि ये तो क्लास कंपोनेंट का एग्जाम्पल था, तो इसमें आपको इस तरह से करना पड़ेगा। बड़ा अच्छी बात है कि हम आजकल फंक्शनल कंपोनेंट ही यूज़ करते हैं मोस्टली, तो उसमें आप usecontext hook use कर सकते हो। तो सेम चीज़ है, यहाँ पे वैल्यू पास होती है, यहाँ पे आप usecontext जो आपका फंक्शनल कंपोनेंट है उसमें usecontext नाम का एक हुक सीधे रिएक्ट में अवेलेबल है, उसको यूज़ कर सकते हो। इसमें थीम कॉन्टेक्स्ट वो ग्लोबली जो आपने डिक्लेयर किया था, तो ये ज़रूर है कि अगर आप अलग अलग फाइलों में लिख रहे हो तो थीम कॉन्टेक्स्ट ग्लोबली आपको एक्सपोर्ट करना पड़ेगा। उसको यूज़ करते हो तो कांस्टेंट थीम आपको मिल जाएगा और सेम तरह से आप यूज़ कर सकते हो। इसमें क्या फ़ायदा है, एक तो वैल्यू काफ़ी ईजी टू कंज्यूम है, आप देख ही रहे हो थीम सीधे मिल गया usecontext से, इतना कुछ करना नहीं पड़ा और नीचे यूज़ भी काफ़ी ईजीली हो गया। दूसरा एक फ़ायदा है कि बहुत सारे कॉन्टेक्स्ट भी जब बनाओगे तो इतना ही ईजी रहेगा, क्योंकि प्रोवाइडर में तो चाहे हायरार्की बड़ी हम बना सकते हैं, लेकिन जहाँ कंज्यूम करना है वहाँ पे एक और बस usecontext लिखना पड़ेगा और एक और वेरिएबल बन जाएगा, तो ज़्यादा कॉम्प्लेक्स कोड होगा नहीं। अब इस चीज़ को एक कोड से एक्सप्लेन करते हैं। इस एग्जाम्पल में हम एक प्रीवियस कोड से स्टार्ट कर रहे हैं जिसमें मैंने एक कंपोनेंट क्लास और एक हुक से कंपोनेंट बनाया हुआ है। तो ये दोनों पहले वाले वीडियो में भी हमने यूज़ किए थे। यहाँ पे मैं एक नया कंपोनेंट भी बना लेता हूँ ताकि हम context api और अच्छे से समझ पाएँ, क्योंकि context api का एक्चुअल यूज़ यही है कि किसी भी लेवल पे आप कॉन्टेक्स्ट यूज़ कर सकें। तो मैं एक बटन कंपोनेंट बना रहा हूँ, यहाँ मैं रिटर्न कर लूँगा बटन। तो एक सिंपल बटन मैंने बनाया है और इस पर मैं कुछ एक्शन पुट कर सकता हूँ, जैसे चेंज मैंने अभी लिखा है। तो अभी बेसिकली इस बटन का कुछ स्पेशल यूज़ नहीं है, तो एज it is मैं इसको एक डिव में पुट कर देता हूँ और इस पर एक स्टाइलिंग मैं देना चाहूँगा। तो यहाँ पे मैं बटन पुट कर रहा हूँ और यहाँ पे आपको ये चेंज बटन दिख रहा है। ऐसे ही जो रेंडर है ऊपर क्लास कंपोनेंट उसमें भी यह पुट कर देता हूँ। अब सपोज़ इस बटन में आप कुछ स्टाइल देना चाह रहे हो, तो स्टाइल आप डायरेक्टली स्टाइल टैग से दे सकते हो। यहाँ पे बैकग्राउंड में मैं कुछ रेड बैकग्राउंड दे रहा हूँ और कलर में ग्रे कुछ हम दे रहे हैं। तो ये काफ़ी थोड़ा अजीब दिख रहा है, आप थोड़ा चेंज भी कर सकते हो, बट बेसिकली एक बैकग्राउंड और एक टेक्स्ट। इस डिवीजन पे ना देखिए, इस बटन का मैं चेंज करना चाहता हूँ। तो रेड बैकग्राउंड थोड़ा अजीब लग रहा है तो वाइट और कलर मैं रेड कर देता हूँ, तो ये थोड़ा सा फिर भी सेंसिबल है। तो ये जो स्टाइल है, सपोज़ ये आपकी थीम हो और ये आप हर जगह पुट करना चाहते हो, तो मैं अभी मैनुअली पुट कर रहा हूँ हर जगह मेरी ऐप में हर लेवल पे। तो आप देख रहे हो इसके सारे टेक्स्ट वगैरह ये सब भी चेंज हो गए हैं। तो ये दोनों कंपोनेंट में मैं मैनुअली चेंज कर रहा हूँ, इसीलिए यहाँ पे मैनुअली अगर मैं ब्लैक और वाइट दे दूँ तो ये एक तरह की डार्क थीम हो जाएगी, लेकिन बटन अभी चेंज नहीं हुआ है क्योंकि उसमें हमने मैनुअली रेड दिया हुआ है। तो अब मैं चाहता हूँ कि मैं कॉन्टेक्स्ट बनाऊँ और यहाँ पे मैं उसको लगा सकूँ टॉप लेवल पे, ताकि ये सारे एक साथ चेंज हो जाएँ। तो जनरली कॉन्टेक्स्ट ऐसी चीज़ों के लिए यूज़ होता है जहाँ आप ग्लोबली कोई कॉन्टेक्स्ट चेंज कर रहे हो, जैसे थीम वगैरह, तो प्रॉप्स वगैरह की तरह डेटा पास करने के काम नहीं आता है। तो मैं एक कॉन्टेक्स्ट बनाता हूँ यहाँ पे और इसका मैं नाम रखूँगा थीम कॉन्टेक्स्ट। तो रिएक्ट डॉट क्रिएट कॉन्टेक्स्ट से मैं ये बना सकता हूँ। इनिशियल वैल्यू यहाँ मैं पास कर सकता हूँ, तो मैं वही ऑब्जेक्ट जो स्टाइल में पास कर रहे हैं वैसा ही मैं पास कर दूंगा। तो ब्लैक और वाइट ऐसा दे देता हूँ ताकि डार्क जो स्कीम है वैसा सा ये दिखाई दे। तो ये थीम कॉन्टेक्स्ट हम दोनों जगह इंपोर्ट कर सकते हैं, दोनों तरह के कंपोनेंट में अलग-अलग तरीके से। तो सबसे पहले क्लास कंपोनेंट में इसको इंपोर्ट करके देखते हैं। तो यहाँ पे मैं थीम कॉन्टेक्स्ट ऊपर टॉप पे प्रोवाइड कर सकता हूँ, बट उससे पहले हम सीधे इसको यूज़ करके देखते हैं जिसमें कि हम कहीं भी प्रोवाइडर यूज़ ही नहीं कर रहे। तो मैं स्टैटिक यूज़ करूँगा और context type equal to theme context. Same he file में तो हमको इंपोर्ट नहीं करना पड़ेगा। तो यहाँ पे अब आप सीधे दिस डॉट कॉन्टेक्स्ट बैकग्राउंड और ऐसे ही दिस डॉट कॉन्टेक्स्ट कलर, ये दोनों चीज़ें यूज़ कर सकते हो। तो ये this dot context fix keyword है क्योंकि वो डायरेक्ट वहाँ से आएगा। तो इसको थीम कॉन्टेक्स्ट नहीं मिला किसी वजह से, शायद हमने उसको फंक्शन के अंदर डिक्लेयर किया था, ये ग्लोबली आप कर सकते हो। तो अब आप देखोगे ये कैसे डार्क थीम बन गया है। तो बेसिकली आपका थीम कॉन्टेक्स्ट वहाँ से आपने एक तरह से ले लिया है, ग्लोबल वेरिएबल की तरह समझ सकते हो आप इसको। अब इसी चीज़ को अगर हुक में करना है तो हुक में ऑलरेडी एक ऐसा हुक है usecontext, तो constant theme equal to usecontext, और यहाँ पे मैं थीम कॉन्टेक्स्ट क्योंकि ग्लोबल है अभी वो, उसको यूज़ कर सकता हूँ। तो यहाँ पे भी ये थीम वेरिएबल को यूज़ करके आप थीम डॉट बैकग्राउंड और थीम डॉट कलर इस तरह से दोनों वेरिएबल यूज़ कर सकते हो। तो आपने देखा वो हुक में तो काफ़ी ईजी है इसको यूज़ करना, तो इससे पता लगता है कि हुक्स काफ़ी पॉपुलर है इस चीज़ के लिए। नाउ यहाँ पे भी मैं इसको अगेन पुट कर रहा हूँ बटन में, क्योंकि लास्टली बटन में भी वही सेम स्टाइल हमको पुट करनी थी। तो यहाँ पे ये बटन भी डायरेक्टली चेंज हो जाता है। तो थीम डॉट बैकग्राउंड यहाँ पे भी काम कर रहा है। तो अब पूरी चीज़ एक ही तरह से एक थीम से ही ऊपर कॉन्टेक्स्ट से चेंज हो रही है, यहीं से ही वैल्यू ले रही है। अगर यहाँ पे मैं कुछ चेंज करता हूँ तो सब कुछ चेंज हो जाना चाहिए।
पर मेरे को यहाँ से मैनुअली चेंज करना पड़ेगा। तो मैनुअली मैं हमेशा चेंज नहीं करना चाहूँगा, तो इस वजह से मैं एक प्रोवाइडर यहाँ पे पुट करूँगा जिसको रैप करेगा कि कितने एरिया में मेरे को सर्विस चाहिए, और यहाँ पे एक वैल्यू प्रॉपर्टी में मैं थीम पास कर सकता हूँ। तो ये थीम वेरिएबल अभी तक हमने बनाया नहीं है, तो मैं अभी एक वेरिएबल डिक्लेयर कर दूंगा। वैसे ये डायरेक्टली भी पास कर सकते हो, पर डायरेक्टली पास करने का ज़्यादा सेंस बनता नहीं है, एक बार चेक करके ज़रूर देखा जा सकता है। तो ये एक तरह से काम कर रही हैं, इसमें जो भी वैल्यू आप पास कर रहे हो अपने आप वो नीचे जा रही हैं, रेड कलर और इस तरह से। अब मैं एक वेरिएबल बनाऊंगा जिसमें मैं ये थीम्स पुट कर सकता हूँ। तो कांस्टेंट थीम्स, और इसमें मैं एक एरे ऑफ थीम्स या ऑब्जेक्ट ऑफ थीम बना सकते हो, जिसमें कि आप डार्क लाइट इस तरह की कुछ थीम्स डिक्लेयर करोगे। तो एक रेड थीम हो गई जो अभी यहाँ पे हमने यूज़ कर रखी है, एज इट इज़ पुट कर देते हैं। ऐसे ही लाइट एक थीम हो गई जिसमें हम कुछ लाइट कलर्स यूज़ करेंगे, तो कलर हम ग्रे यूज़ कर लेंगे फॉन्ट का। डार्क थीम हम यूज़ करेंगे जिसमें बैकग्राउंड हम थोड़ा डार्क लेंगे, जो ऊपर ऑलमोस्ट हमने डिक्लेयर कर रखा है। तो इस तरह से ये तीन थीम्स हो गई। तो अब आप सीधे थीम वेरिएबल से यूज़ कर सकते हो, आपको बार बार रिपीट नहीं करना। यहाँ थीम्स डॉट लाइट जैसे यूज़ किया तो ये अपने आप लाइट हो गई। यहाँ पे अगर आप थीम्स डॉट डार्क ऐसा कुछ करोगे तो सब चेंज हो जाएगा। पर इसको डायनेमिकली कैसे चेंज करें, तो इसके लिए अगेन हम useState use ले सकते हैं। तो useState hook use करेंगे और थीम सेट थीम, उससे दो वेरिएबल हमारे पास आ जाएंगे। तो इसकी इनिशियल स्टेट मैं लाइट ले लेता हूँ और यहाँ पे मैं थीम जो, ये वो थीम है जो आपको सेट स्टेट से मिल रहा है, तो सेट थीम कहीं आप एक बटन बना सकते हो। तो मैं बेसिकली कुछ बटन्स बना रहा हूँ जिससे आप थीम चेंज कर पाओगे और उसमें हम सेट थीम कॉल कर लेंगे। तो जैसे मैंने एक रेड बटन बनाया और इसके ऑन क्लिक पे मैं सेट थीम कॉल कर लूँगा। तो सेट थीम, और इसमें आप जो भी थीम रेड पे रेड ही होनी चाहिए, तो उस तरह से आप बना सकते हो। दूसरे बटन्स भी बना लेते हैं, तो तीन बटन होंगे बेसिकली, एक डार्क थीम के लिए, एक लाइट के लिए, एक रेड के लिए ऑलरेडी है ही। तो अब ये रिफ्रेश किया, ऊपर तीनों थीम रेड, डार्क, लाइट सब कुछ अपने आप चेंज हो रहा है। इवन बटन के लेवल तक भी चीज़ें चेंज हो रही हैं प्रोवाइडर से। अब सपोज आपके पास एक और कॉन्टेक्स्ट है, तो सम अदर कॉन्टेक्स्ट, अब इस कॉन्टेक्स्ट को भी आपको अप्लाई करना है, तो प्रॉब्लम कहाँ पे आएगी? प्रॉब्लम इसमें usecontext में तो कोई खास प्रॉब्लम नहीं है, आप एक और बार usecontext यूज़ कर सकते हो, पर यहाँ स्टैटिक टाइप में आप यूज़ नहीं कर पाओगे। स्टैटिक टाइप क्योंकि एक ही चीज़ एक ही कॉन्टेक्स्ट को रख सकता है। तो उसके लिए हमारे पास एक सॉल्यूशन है क्लास कंपोनेंट्स में, वो है कंज्यूमर। तो जैसे प्रोवाइडर था वैसे ही आप एक कॉन्टेक्स्ट का कंज्यूमर पुट कर सकते हो। तो थीम कॉन्टेक्स्ट डॉट कंज्यूमर मैं पुट कर देता हूँ। इसका सिंटैक्स आप ध्यान से देखें, इसके अंदर यहाँ पे हम एक्सप्रेशन डालते हैं, उसके बाद एक एरो फ़ंक्शन देते हैं। इस एरो फ़ंक्शन के आगे हम पूरा कंपोनेंट रेंडर कर देते हैं। इस एरो फ़ंक्शन में हमको वो थीम मिल जाएगी जो आपने ऊपर वैल्यू में पास की है। तो यहाँ पे हम अगेन वैसे ही थीम डॉट बैकग्राउंड उस तरह से यूज़ कर सकते हैं। तो काफ़ी कुछ कॉन्टेक्स्ट हुक जैसा सही हो गया, बट ये कहीं पे भी आप दो कंज्यूमर भी अब यूज़ कर सकते हो, क्योंकि हर कंज्यूमर का खुद का एक थीम या जो भी वेरिएबल है वो होगा, तो आप मल्टीपल ऐसे अप्लाई कर सकते हो। नाउ मैं कॉन्टेक्स्ट को एक अलग फाइल में पुट कर रहा हूँ जनरली, क्योंकि इसी तरह से आपको पुट करना चाहिए, क्योंकि ग्लोबली वो अलग-अलग कंपोनेंट में कहीं पे भी एक्सेस हो सकता है। तो ये एक लॉजिकल स्टेप है कि आप जनरली उसको अलग फाइल में रखें, वहाँ से उसको एक्सपोर्ट करें और फिर अपनी जहाँ भी फाइल में आपको चाहिए, मल्टीपल कंपोनेंट्स में चाहिए हो सकता है, तो वहाँ से आप कॉन्टेक्स्ट को इंपोर्ट कर लें। तो अभी भी ये फाइनली बिल्कुल सही चल रहा है।
तो इस चैनल पे हम देखते हैं इंटरेस्टिंग कोड कॉन्सेप्ट्स और उनके एग्जाम्पल कोड्स। अगर आप और ऐसे वीडियो देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए।